विधानसभा चुनाव से पहले मध्य प्रदेश के सत्तर हजार बिजली कर्मी शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। वह पेंशन, ट्रांसफर, इंश्योरेंस समेत आठ मांगों को लेकर ड्यूटी नहीं करेंगे। इससे आम लोगों की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। ना तो बिजली लाइन के फॉल्ट सुधरेंगे और ना ही शिकायतें दूर होंगी। नए कनेक्शन, बिजली बिल वितरण, रीडिंग भी नहीं हो सकेगी। प्रदेश के बावन हजार पेंशनर्स भी हड़ताल के दौरान प्रदर्शन करेंगे। वहीं हड़ताल रोकने के लिए तीन महीने तक एस्मा लागू कर दिया गया है। देखिए ये खास रिपोर्ट।
बता दें कि 2 अक्टूबर को बिजली कर्मियों ने गोविंदपुरा में गांधी प्रतिमा के सामने उपवास और भजन कीर्तन भी किए थे। उन्होंने 6 अक्टूबर को अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का ऐलान किया था। इसके बाद यूनियन पदाधिकारियों की पावर मैनेजमेंट कंपनी के प्रबंध संचालक के साथ बैठक भी हुई थी, लेकिन तीन दौर की बातचीत किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। इसके चलते अब वे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए। शुक्रवार को बिजली कर्मियों ने गोविंदपुरा में धरना शुरू कर दिया है।
देखिए, हमारी टोटल आठ सूत्री मांगे हैं, जिसमें विद्युत कंपनियों का निजीकरण न किया जाए, ओ थ्री स्टार की जो विसंगति है उसको विलोपित किया जाए और पेंशन की सुनिश्चित व्यवस्था किया जाए, पच्चीस तीन सौ की वेतन विसंगति, ऐसी तमाम वेतन विसंगतियां हैं, कनिष्ठ अभियंताओं की वेतन विसंगति है, कई सारे फ्रिंज बेनिफिट हैं। इसको लेकर के लगातार हम सरकार से मांग कर रहे हैं। हमने ध्यानाकर्षण भी किया, पंद्रह हजार विद्युत कर्मी तेरह अगस्त को यहाँ एकत्रित भी हुए। सभी संगठन, चाहे वो power engineers and employee association हो, यूनाइटेड फोरम हो, अभियंता संघ हो, सभी संगठनों ने आ, सरकार से पूरा आ, प्रयास किया कि समाधान करे ध्यानाकर्षण के माध्यम से। लगातार छः महीने से आठ महीने से हम प्रयास कर रहे हैं ध्यानाकर्षण के माध्यम से, लेकिन सरकार लगातार विद्युत कर्मियों की उपेक्षा कर रही है। हमारी परसों से जो दो चार हमारी जो है दौर की वार्ता हो चुकी है, सोलह घंटे लगभग वार्ता हुई है एमडी एमपी पीएमसीएल के साथ, लेकिन किसी भी बिंदु के वो निष्कर्ष पे नहीं पहुंचे हैं, किसी भी बिंदु का निराकरण नहीं किया है। जिसमें हमारी कोर कमेटी की रात में नौ बजे बैठक हुई, उसमें यह तय किया गया कि हम आज से इंडेफिनिट स्ट्राइक पे जाएंगे। पूरे प्रदेश के सभी विद्युत के कार्यालय बंद हैं, हमारे पावर हाउसेज में सभी लोग बाहर बैठे हुए हैं। ये स्थिति है, इस पर सरकार को विचार करना चाहिए।
कुल मिलाकर देखा जाए तो विधानसभा चुनाव से पहले मध्य प्रदेश के सत्तर हजार बिजली कर्मी शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। वह पेंशन, ट्रांसफर, इंश्योरेंस समेत आठ मांगों को लेकर ड्यूटी नहीं करेंगे। इससे आम लोगों की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। ना तो बिजली लाइन के फॉल्ट सुधरेंगे और ना ही शिकायतें दूर होंगी। नए कनेक्शन, बिजली बिल वितरण, रीडिंग भी नहीं हो सकेगी। प्रदेश के बावन हजार पेंशनर्स भी हड़ताल के दौरान प्रदर्शन करेंगे। वहीं हड़ताल रोकने के लिए तीन महीने तक एस्मा लागू कर दिया गया है। Bureau report, MP news, Bhopal.